Hey guys, welcome you all on my YouTube channel. चलिए गाइस, आज हम लोग करेंगे Bihar board class 12 English rainbow part two book से sweetest love I do not goe का सारा इंपॉर्टेंट question answer. ये question answer परीक्षा में 10 नंबर के लिए आते हैं, इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और बिल्कुल आसान भाषा में आप लोगों को ये बताया जाएगा, जिससे आप एक बार वीडियो खाली देख लेंगे तो याद हो जाएगा। उसके अलावा ये लेक्चर नंबर 6 है। हम लोग पहले लेक्चर में sweetest love I do not goe का वर्ड मीनिंग किए थे, दूसरे लेक्चर में sweetest love I do not goe poem को पढ़े थे, पोएट का इंट्रोडक्शन ट्रू फॉल्स हुआ था। तीसरे लेक्चर में हम लोग sweetest love I do not goe को ऑब्जेक्टिव किए, जो कि एग्जाम में 2 या 3 ऑब्जेक्टिव हर एग्जाम में आ जाता है। चौथे लेक्चर में हम लोग इसका समरी किए, जो कि 5 नंबर के लिए आता है। पांचवा लेक्चर में एक्सप्लेनेशन किए, जो कि 4 नंबर के लिए आता है। और अभी हम लोग question answer, short question answer करेंगे, जो कि 10 नंबर आता है। तो वीडियो से बने रहें, आपको ये याद भी हो जाएगा बिल्कुल आसान भाषा में। तो चलिए पहला question लेते हैं। पहला question है, why does the poet want to go away from his beloved? कवि क्यों अपने प्रेमिका से दूर जाना चाहता है? इसका answer है, the poet wants to go away from his beloved. कवि अपने प्रेमिका से दूर जाना चाहता है because death is certain, क्योंकि मौत निश्चित है, मरना तो हर किसी को है, एक ना एक दिन मर ही जाना है। So he wants to hardened enough, इसलिए वो क्या चाहता है, वो अधिक कठोर बन जाना चाहता है, किस लिए? To face the real death, वास्तविक मृत्यु का सामना करने के लिए, क्योंकि एक ना एक दिन मरना तो सभी को है, इसलिए जब मौत आएगा तो मौत आने में जिस समय जो कष्ट होगा उस कष्ट का वो अनुभव अभी ही करना चाहता है, इसलिए वो अपने पत्नी से, अपने प्रेमिका से दूर जाना चाहता है। question नंबर 2 है, what are the things that the sun does not have? ऐसे कौन-कौन से चीज़ें हैं जो कि सूर्य के पास नहीं है? तो इसका answer है, the sun has neither desire nor sense, क्योंकि सूर्य एक नॉन लिविंग थिंग है, एक निर्जीव वस्तु है, इसलिए उसके पास ना कोई इच्छा है ना कोई भावना है। नाइदर डिजायर नॉर सेंस, ना कोई इच्छा है ना कोई भावना है, nor any shorter way to complete its journey, और ना ही अपने यात्रा को पूरा करने के लिए कोई छोटा मोटा रास्ता है, शॉर्टकट भी नहीं है उसके पास। अगला question है question number 3, what will make the speaker's journey speedier? ऐसा क्या है जो कवि के यात्रा को तेज बना देगा, तीव्र बना देगा? तो इसका answer है मोर विंग्स एंड मोटिव्स, अधिक पंखे, क्योंकि कवि बोलता है कि मैं अधिक पंख ले लूँगा, अधिक पंखे लगा लूँगा, एंड मोटिव्स, और इसकी जो, अ, प्रतिज्ञा है, जो प्रतिज्ञा कस्में खा लेंगे कवि, will make the speaker's journey speedier, ये कवि के जो यात्रा है उसको स्पीडियर यानी तेज बना देंगे। अगला question है question number 4, what makes a man's power feeble? ऐसा क्या है कि जो कि इंसानों की शक्ति को फीबल यानी कमज़ोर बना देता है? तो यहाँ पे इसका answer है मैंस डिपेंडेंस ऑन, uh, फॉर्चून, इंसानों का भाग्य पर निर्भर करना क्या करता है, मेक्स मैंस पावर फीवर, ये इंसानों की जो क्षमता होता है उसको कमज़ोर कर देता है। यानी मनुष्य क्या है, वो भाग्य पर निर्भर करता है। हम लोग अगर अपने किस्मत पे निर्भर ना करें, यानी जब इंसान ठान ले कि सब कुछ बाहुबल पे होना है, किस्मत, अ, के भरोसे ना रहे, तब वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रोंग हो जाएगा। लेकिन जब इंसान अपने भाग्य के भरोसे, अ, निर्भर करता है, भाग्य पर निर्भर करता है, तो वो कमज़ोर हो जाता है। अगला question है question number 5, how Do sighing and weeping, किस प्रकार से, how do sighing and weeping affect the speaker, किस प्रकार से आह भरना और रोना बिलापना कलपना ये कवि को प्रभावित करता है। यानी जब जॉन डॉन की प्रेमिका उसकी वाइफ रोती है तो किस प्रकार से ये कवि को अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है। व्हेन द स्पीकर्स बिलव्ड, जब कवि की प्रेमिका साइज यानी आह भरती है, कलपती है, विलाप करती है, she sighs his soul away, तो वो रोती है तो वो कलपती है तो हवा नहीं लेती बल्कि जॉन डॉन की आत्मा को जॉन डॉन से खींच लेती है। एंड व्हेन शी वीप्स, और जब वो रोती है तो इट इज़ नॉट टीयर्स, ये उसके आंसू नहीं होते, but the blood of the speaker, बल्कि कवि के खून बहते हैं। इस तरह से जो कवि की प्रेमिका है वो कवि को प्रभावित करते हैं। अगला question है question number 6, how does the beloved waste the speaker's life, किस प्रकार से जो कवि की प्रेमिका है, कवि का वाइफ है, वो कवि के जीवन को नष्ट करता है। तो इसका answer ऊपर ही था, बाय साइंग एंड वीपिंग, कलप कर, रो कर, विलाप करते हुए कवि की प्रेमिका कवि के जीवन को नष्ट करती है। अगला question है last question number 7, in what way will the lovers remain united, किस प्रकार से प्रेमी जो होते हैं वो हमेशा एक साथ रहते हैं, वो कभी जुदा नहीं होते। लवर विल, विल रिमेन यूनाइटेड, जो प्रेमी होते हैं वो हमेशा एक साथ रहते हैं, by sacrificing for the welfare of each other, एक दूसरे के खुशी के लिए, एक दूसरे के कल्याण के लिए सेक्रीफाइस करके, यानी कि, अ, अपना त्याग करके, जो भी उसके भले के लिए हो, इस तरह से त्याग करके एक दूसरे से हमेशा के लिए जुड़ जाते हैं और कभी जुदा नहीं हो पाते हैं। And at last, thanks for watching this video. If you learn anything from this video then please like, share and subscribe the channel. And if you want to any kinds of note then please contact.